सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएँ सभी नोटिफिकेशन।
MH One में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी और आज हम आपकी बातचीत करवाएंगे पीजीआई के डायरेक्टर प्रोफेसर जगत राम जी से। उत्तर भारत के प्रमुख चिकित्सा संस्थानों में से एक पीजीआई पर लोग बहुत ज़्यादा आश्रित हैं, क्योंकि सात स्टेट के लोग यहाँ पर आते हैं। किसी तरह की कोई भी चिकित्सा से जुड़ी हुई समस्या हो, जब डॉक्टरों के हाथ खड़े हो जाएं तो सीधा पीजीआई की तरफ लोग रुख करते हैं। आज बातचीत करेंगे प्रोफेसर जगत राम जी से। आपका स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
आप प्रोफेसर साहब, कोरोना को लेकर लोगों के दिमाग में बहुत संशय है, क्या इसके जो इलाज के लिए कोई ना कोई वैक्सीन या कोई इंजेक्शन, कोई मेडिसिन, इसकी रिसर्च चल रही है इस वक्त?
जैसे आपने कहा कि लोगों में काफ़ी भय है, डर है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ना तो भय करना चाहिए ना डर करना चाहिए, इससे डरने की बात नहीं है। और जहाँ तक इसके थेरेपी की बात है, वैसे एक कोई डायरेक्ट थेरेपी कोरोना के लिए बनी नहीं है। जो अभी तक का जो दवाई देते हैं वो एक कीमोप्रोफिलैक्सिस है, जैसे कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन है, उसको दिया जाता है जो माइल्ड टू मॉडरेट पेशेंट है या जो उनके कॉन्टैक्ट है उनको Indian Council of Medical Research ने जैसे गाइड किया उनको दिया जाता है। और जो काफ़ी सारी एंटीवायरल ड्रग्स है जिसमें कि रेमडेसिविर है, उसको भी दिया जाता है। पीजीआई में हमारे यहाँ पे आ, प्लाज्मा थेरेपी, उसको भी हम लोगों ने सफलता से आ, मरीजों में दिया, मॉडरेट टू सीवियर पेशेंटों में। इस तरह का हमारा यहाँ पीजीआई से ट्रायल चल रहा है। इसी तरह से एम जो एम डब्ल्यू वैक्सीन है उसका भी ट्रायल दूसरी इंस्टीट्यूट्स के साथ पीजीआई का चल रहा है। और इंडिया और काफ़ी दूसरी कंट्रीज़ में एक ट्रू वैक्सीन बनाने के लिए भी होड़ लगी हुई है, जिसमें कि एंटीवायरल वैक्सीन बनेगी जो कि सबसे ज़्यादा सफल सिद्ध हो सकती है। उसको बनाने में मैं एक साल, एक और डेढ़ साल के बीच में लग सकता है, लगभग साल के करीब ज़रूर लगेगा।
तो डॉक्टर साहब, आज अगर देखा जाए कोरोना किस स्टेज पर है?
कोरोना तो जैसे आपको मालूम ही है कि आ, कोई आ, दो हफ्ते पहले से काफ़ी जो इसका ग्राफ है वो काफ़ी राइज हो चुका है। अभी जो कोरोना हम कह सकते हैं ये पीक पे है और ये पीक अभी कंटिन्यू होगी जुलाई में, और उम्मीद है कि ये जो पीक हम तोड़ने में और इसको डिप करने में या डेंट करने में सफल होंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और आ, उसके लिए हमें पूरी कोशिश करनी है कि भी आ, हम इसको डिफीट करने में सफल हों। तो ये पीक चल रहा है, आ, जुलाई तक तो ये पीक है इसका कोरोना।
पीक से जो नीचे की स्थिति आएगी वो कब आपको आती नज़र आ रही है?
ये तो लगता है कि जुलाई में, जुलाई में भी ये पीक कंटिन्यू होगा, अगस्त में डाउन आएगी, आ, जैसे कि पहले लगभग तीन हफ्ते पहले भी हमने देखा था कि डिप आई थी, पर उसके बाद में जो हमारी माइग्रेशन ऑफ लेबरर्स हुई है, जो मजदूरदार अपने घरों को गए और जो दूसरी स्टेट से लोग आए, उससे दोबारा ये नंबर की बढ़ोतरी कोविड में हुई है। तो जुलाई के एंड में, अगस्त में नीचे इसका ग्राफ नीचे आने की संभावना है।
तो इन परिस्थितियों में पीजीआई की क्या तैयारी है सब हालात से निपटने के लिए?
नहीं, हम लोग तो मार्च में ही हम लोगों ने तैयारी की। हम लोगों ने 200 बेडेड कोविड हॉस्पिटल को तैयार किया, जिसमें कि आ, सभी बेड पे ऑक्सीजन है और हमारे पास वेंटिलेटर आईसीयू है और जो मॉडरेट टू सीवियर पेशेंट है हम उनको अभी ले रहे हैं, जिनको कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है या किडनी की प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम है या कोमॉर्बिडिटीज़ कोई भी है, उनको लेते हैं। तो और जो माइल्ड टू माइल्ड पेशेंट है या एसिम्टोमेटिक पेशेंट है वो दूसरे हॉस्पिटल में जाते हैं।
फिलहाल डॉक्टर साहब अगर देखा जाए, क्योंकि पीजीआई पर लोग बहुत डिपेंड हैं, हरियाणा पंजाब की स्थिति, क्या पीजीआई उनके पेशेंट ले रहा है हरियाणा पंजाब के या नहीं? ऐसा कोई भ्रम भी फैला हुआ है कि पीजीआई वहाँ के पेशेंट कोरोना से रिलेटेड दाखिल नहीं करता?
देखो, दो तरह के मरीज़ आते हैं पीजीआई में। एक तो कोविड नाइन्टीन वाले जो मरीज़ है कोरोना के, आ, वैसे आम तौर पे जब ऐसा पेंडेमिक होता है तो आ, जो इस तरह के कोविड नाइन्टीन के पेशेंट जब एक स्टेट से दूसरी स्टेट में अपने आप जाते हैं तो इसके कोविड नाइन्टीन के फैलने की बहुत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ये चीज़ होती है कि भी बहुत ज़्यादा फैलने की संभावना होती है। तो ऐसे सभी स्टेट्स को मालूम है कि उनको अपने पेशेंट को ट्रीट करना है। फिर भी ऐसे मरीज़ जो जिसको कि ट्रीट करने में स्टेट सफल ना हो तो वो ज़रूर हम लोग लेते हैं, जो हमारे नोडल ऑफिसर्स ऑफिसर्स हैं या आईसीयू के इंचार्ज हैं, उनसे बातचीत करने के बाद, क्योंकि अगर आईसीयू की ज़रूरत होती है तो उसके लिए बेड क्रिएट करना पड़ता है। तो ऐसे नहीं है कि नहीं लेते हैं, पर जो सीवियर पेशेंट जिसको आ, वहाँ की जो टीम है ट्रीट करने में असफल हो या उसमें सोचें कि रेफ़र करना है, तो डेफिनेटली उनको रेफ़र किया जा सकता है बातचीत करने के बाद।
डॉक्टर साहब आज की डेट में अगर मेडिकल स्टडी को, क्योंकि आप तो अच्छी तरह से परखते हैं, जो पेशेंट हैं ज़्यादातर बच्चे आ रहे हैं, महिलाएं आ रही हैं, बुजुर्ग आ रहे हैं, युवा वर्ग आ रहा है, कौन सा वर्ग ज़्यादा पीड़ इससे पीड़ित हो रहा है?
ये बिल्कुल सही है। जैसे कि हमारे पास सबसे जो छोटा बच्चा है पैदा होने के बाद में पीजीआई में आया, दो महीने का बच्चा भी आया, पाँच छः साल का भी आया, तो और महिलाएं भी काफ़ी आई हैं और हर एक वर्ग के चालीस साल और कम कम के भी लगभग फिफ्टी परसेंट जो मरीज़ है हमारे पास आए हैं। फोर्टी इयर्स या चालीस साल से ऊपर वाले भी लगभग फिफ्टी परसेंट पेशेंट हमारे पास, पचास परसेंट के करीब करीब पेशेंट हमारे पास आए। तो हर एक वर्ग को ये किसी को स्पेयर नहीं करता है ये, पर जो मोर्टिलिटी है वो ज़रूर जो एल्डरली पॉपुलेशन है, जिनकी उम्र ज़्यादा होती है, जिसमें कोमॉर्बिडिटी ज़्यादा होती है, ऐसे मरीज़ों में आ, इस इसकी मोर्टेलिटी या इसका कोई डेथ रेट वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता है।
डॉक्टर साहब, इस वक्त पीजीआई के पास अगर आईसीयू की बात की जाए, सीसीयू की बात की जाए, वेंटिलेटर की बात की जाए तो कितने हैं?
दो तरह का है, एक तो कोविड हॉस्पिटल है, उसमें से 200 200 बेड तो हमारे पास ऑक्सीजन की फैसिलिटीज़ वाला है और उसमें हमारे पास 15 वेंटिलेटर है और 15 और हम लोग लगा सकते हैं जितनी हमें ज़रूरत है। एक जो हमारा नेहरू हॉस्पिटल और एक मेन हॉस्पिटल है और दूसरे सेंटर है जैसे एडवांस्ड पीडियाट्रिक सेंटर है, आई सेंटर है या कार्डिक सेंटर है। हाँ, इसमें मिल मिला के हमारे पास 2000 से ऊपर बेड है और अभी इसमें हमारे पास 1150 के करीब मरीज़ हैं और वेंटिलेटर अभी हमारा 160 वेंटिलेटर मरीज़ों से भरा है।
सर, एक चीज़ और, कोरोना को लेकर लोगों के दिमाग में ये बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है कि कम्युनिटी स्प्रेडिंग फैल रही है इस वक्त, आप क्या मानते हैं?
देखिए, ये जो आ, ये कहना अति मुश्किल है क्योंकि जो एक कोरोना वायरस जो है इसका जो स्प्रेड है, ट्रांसमिशन है, वो ह्यूमन टू ह्यूमन है और जिस फैमिली में आ, अगर काफ़ी सारे लोग एक फैमिली एक भी इन्फेक्ट हो जाए तो वहाँ पे दूसरे को भी वो फैल सकता है। और काफ़ी जैसे कि काफ़ी हॉट स्पॉट्स हैं या काफ़ी एरिया जिस बिल्डिंग में काफ़ी सारे लोग रहते हैं तो उसमें एक इसका क्लस्टर भी हो सकता है। इस तरह जैसे तबलीगी समाज में हमने देखा है या काफ़ी यहाँ बापू धाम कॉलोनी या नया गांव में भी हमने देखा है कि एक एक बिल्डिंग में काफ़ी सारे लोग रहते थे तो वहाँ काफ़ी मरीजों में ये फैल गया। पर ये कहना अति मुश्किल है कि इसका कम्युनिटी स्प्रेड है। अगर कम्युनिटी स्प्रेड होगा तो ये तो एक काफ़ी तेज़ी से वाइल्ड फायर की तरह फैलेगा। ये कहना एपिडेमियोलॉजिस्ट इसका आंसर ज़्यादा अच्छी तरह से दे सकता है।
डॉक्टर साहब, आज की डेट में अगर देखा जाए कोरोना को लेकर जो कोई पीड़ित होते हैं तो उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए, किस तरह से संपर्क, सपोज करो किसी ग्रामीण अंचल से है, उसके लिए क्या आप सलाह देते हैं, उनको कौन सा रास्ता अख्तियार करना चाहिए?
जहाँ भी मरीज़ होगा, जहाँ पे जो कोरोना से पीड़ित है, उनको खुद नहीं पता चलेगा कि वो कोरोना से पीड़ित है। अगर जो एक सिम्टोमेटिक पेशेंट है, उसको कोई खांसी है, गला ख़राब है, सांस लेने में दिक्कत है, फीवर है, तो अगर ये लक्षण उसके हैं तो ज़रूर उनको टेस्ट करवाना चाहिए। जो ऐसे सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इलनेस के मरीज़ है जिसमें ऐसे लक्षण होते हैं। एक दूसरा ग्रुप है जिसमें कि इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस होती है। इसका मतलब है कि जैसे जुकाम होता है तो ऐसे ऐसे भी मतलब इसमें भी काफ़ी पेशेंट कोरोना के निकलते हैं। तीसरा जो ग्रुप है वो है एसिम्टोमेटिक पेशेंट का, जिसमें ना बुखार है, ना कोई सिर दर्द है, ना कुछ है। तो जो पहले दो ग्रुप है उसमें तो आसान है कि हम लोग डॉक्टरों के पास जाएं और उनको सा, सारे इस तरह के लक्षण बताएं ताकि उनका टेस्टिंग हो सके कोविड नाइन्टीन के लिए। और वो टेस्टिंग फैसिलिटीज़ लगभग हर ज़िले में है, उससे मतलब पता चलेगा कि वो कोविड पॉजिटिव है या नहीं।
डॉक्टर साहब, टेस्टिंग को लेकर एक सवाल लोगों के दिमाग में है, क्योंकि टेस्टिंग की जो रिपोर्ट आ रही है वो तीन दिन के बाद आ रही थी और दूसरा ये था कि कॉस्टली था पैंतालीस रुपये, वो अब चंडीगढ़ और हरियाणा के पंजाब कई राज्यों में दूसरा कम दाम भी किए गए हैं। इन चीज़ों के लिए आपकी तरफ से क्या गाइडलाइन जा रही हैं?
अभी जहाँ तक तो पीजीआई का सवाल है, हम लोग तो यहाँ पे जो कोविड नाइन्टीन की जो टेस्टिंग है वो फ्रीली करते हैं, फ्री करते हैं, कोई पैसा चार्ज नहीं करते हैं। अभी हम लोगों ने फिक्स किया नहीं है कि कितना कॉस्ट होना चाहिए। बाकी जगह पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने या डिफरेंट स्टेट ने रेट किए थे, जैसे कि पैंतालीस सौ रुपये में एक टेस्ट होगा या दो हज़ार में होगा, पर हम लोग तो फ्री में अभी टेस्ट करते हैं।
डॉक्टर साहब, क्योंकि पीजीआई पर भार रहता है, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल तो बिल्कुल समीपवर्ती स्टेट है, यूपी के भी पेशेंट आते हैं, जम्मू कश्मीर से भी आते हैं, तो ओपीडी बहुत रहती थी, दस बारह हज़ार की ओपीडी यहाँ रहती थी। उन लोगों को कैसे आप न्याय देंगे, क्योंकि उन लोगों का तो आना जाना रुक ही गया है यहाँ पर, उन लोगों के लिए क्या व्यवस्था की है आपने?
जब से ये कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ हम लोगों ने ओपीडी बंद की। हम लोगों ने सोचा कि अगर हम ओपीडी शुरू रखेंगे तो इसका स्प्रेड बहुत फास्ट होगा, तो हमने सही कदम उठाया। आ, दूसरा ये है कि आ, हम लोगों ने ओपीडी पूरी बंद नहीं की। जो जो लोग कीमोथेरेपी के लिए कैंसर के पेशेंट हमारे पास आते हैं या रेडियोथेरेपी उनकी चल रही है या एंटीनेटल क्लिनिक में जो मरीज़ आते हैं, काफ़ी सारे फॉलोअप के लिए पेशेंट आते हैं, वो हमारे पास अब भी आते हैं। और ये आ, बिल्कुल सही कहा कि आ, जो 10 से बारह हज़ार मरीज़ पीजीआई में आता था उसको इतना देखना अभी असंभव है। हम लोग हर रोज़ हमारी टीम टेली कंसल्टेशन और टेली मेडिसिन के ज़रिए नौ सौ से लेके ग्यारह सौ के करीब करीब टेली कंसल्टेशन देते हैं, जिसमें कि उनको बताया जाता है कि वो आ, उनको क्या करना चाहिए, अगर पीजीआई भी आना तो उनको कब आना चाहिए, उनका क्या रेफरल होना चाहिए, वो सारी चीज़ उनको बताते हैं। और जो हमारे पुराने पेशेंट है या फॉलोअप पेशेंट है उनको भी आ, उनको भी हम लोग बताते हैं कि उनको क्या करना चाहिए। और फिजिकली भी हम लोग पाँच सौ और सात सौ के करीब पेशेंट को हर रोज़ देखते हैं। इसके बावजूद भी हमारी जो इमरजेंसी है वो 24 घंटे शुरू है, वो हमारी इमरजेंसी टोटली फुल है। लगभग 1150 के करीब करीब आज के दिन में पीजीआई में मरीज़ दाखिल है और 150 पेशेंट हमारा आईसीयू में है।
डॉक्टर साहब, अगर बात की जाए जो सर्जरीज फिक्स थी पहले से और वो नहीं हो पाई, लॉकडाउन वन टू थ्री फोर जब चला, तो उनके लिए क्या डेट्स वगैरह आगे देने की कोई प्लानिंग है?
आ, जो हाँ, जो तो इमरजेंसी सर्जरी हो तो हमारी चल रही है, जो रूटीन सर्जरी है या जो सेमी अर्जेंट सर्जरी है उनको हमने शुरू कर दिया है। लगभग सौ के करीब करीब सर्जरी हर रोज़ हो रही है और दिन प्रतिदिन वो सर्जरी बढ़ रही है। तो हम लोग जो ऐसे अर्जेंट सर्जरी, सेमी अर्जेंट या जो रूटीन सर्जरी भी है जिनको टाइमिंग्स दिए हैं उनको हम लोग कर रहे हैं।
प्रोफेसर साहब, जो कोरोना है के शिकार होते हैं लोग, वो ज़्यादातर किन बीमारियों से ग्रस्त जो लोग हैं उन पर सबसे पहले कोरोना हमला करता है?
वैसे तो जो हम लोगों ने देखा है, जो माइल्ड से लेके जो सीवियर पेशेंट है, किसी भी एज ग्रुप में कोरोना हो सकता है। जैसे कि मदर को कोरोना हुआ तो बच्चे में भी कोरोना देखने में आया, और हमारे पास पैदा होने के बाद में भी कुछ बच्चे दाखिल थे, दो महीने का बच्चा था, आठ साल का भी था, और हर एक एज ग्रुप के हमारे पास मरीज़ थे। पर जो ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, जिसमें कि सीवियरिटी ज़्यादा होती है, काफ़ी सारे पेशेंट जो एज रिलेटेड होते हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा होती है, या उनको कोई कोमोर्बिडिटी हो, जैसे डायबिटीज़ हो, हाइपरटेंशन हो, या आ, कोई पल्मोनरी मेडिसन मेडिसिन की कोई बीमारी हो, जैसे कि दमा हो या आ, और कोई चेस्ट की बीमारी हो या रीनल डिजीज़ हो, तो उसमें ज़्यादा मरीज़ ऐसे हमारे पास आए हैं और उसमें ज़्यादा मोर्टेलिटी भी है, डेथ रेट भी थोड़ा ज़्यादा होता है ऐसे मरीज़ों में।
प्रोफेसर साहब, अगर रिसर्चेज़ की बात की जाए, क्योंकि पीजीआई ऐसा संस्थान है, आप उसके डायरेक्टर हैं, आपका सारों से समन्वय रहता है ऑल इंडिया लेवल पर और वर्ल्ड वाइड, तो इसमें जो रिसर्चेज़ हैं इस वक्त किस लेवल पर चल रही हैं और कब तक आपको उम्मीद है कि कोई ना कोई पॉजिटिव रिजल्ट आ सकते हैं?
आ, एक तो जैसे कहा हम लोगों ने, जैसे प्लाज्मा थेरेपी हमारा ट्रायल चल रहा है, तो उसमें एम्स न्यू दिल्ली और इंडियन काउंसिल मेडिकल रिसर्च और दूसरे इंस्टीट्यूट के साथ चल रहा है। तो उसमें हमने ये देखा है कि जो थोड़े से पेशेंट हमारे हुए भी हैं, छः पेशेंट, उसमें इसके रिजल्ट अच्छे आए हैं, इनकरेजिंग रिजल्ट आए हैं। अल्टीमेटली तो आ, जो इसमें आ, क्या फाइनली रिजल्ट आएंगे वो तो एनालाइज करने के बाद में पता चलेगा। इसी तरह से जो एम डब्ल्यू वैक्सीन है उसका भी ट्रायल चल रहा है, वो एम्स न्यू दिल्ली और एम्स भोपाल के साथ है। जब उसके रिजल्ट सामने आएंगे तो एनालाइज होके पता चलेगा कितने इफ़ेक्टिव हैं। ये दो प्रोजेक्ट तो है ही हैं और दूसरे कई छोटे काफ़ी सारे दूसरे भी प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट के चल रहे हैं।
डॉक्टर साहब, जो अभी आप ओपीडीज़ के लिए जैसे टेली कंसल्टेशन की बात कर रहे थे, उनके कैसे रिजल्ट आ रहे हैं और कितने लोगों को डायरेक्टली फ़ायदा हो रहा है उसका?
काफ़ी सारे लगभग 1500 के करीब करीब आ, आ, लोगों को कंसल्टेशन टोटल दी जाती है, मतलब जिसमें से कि 500 से 700 तो फिजिकल काफ़ी लोग खुश हैं। और ये तो ऐसे ऐसी स्थिति कभी 102 साल पहले जब स्पेनिश फ्लू आया था ऐसी स्थिति तब थी। उसके बाद में छोटे मोटे एपिडेमिक आए, पर ये तो काफ़ी बड़ा एपिडेमिक आया। तो ये, ये तो एक साधन बन गया जो टेली मेडिसिन है और टेली कंसल्टेशन है, कम्युनिकेशन का एक साधन बना है। इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे, इसको हम कन्वर्ट करेंगे अपॉइंटमेंट में, और उनका जो रेफरल मरीजों का होगा उनको हम लोग फिजिकली भी देखेंगे और उनको सलाह के मुताबिक जैसे बताया जाएगा वैसे वो हमारी बात मानेंगे तो काफ़ी उनको फ़ायदा भी होगा।
डॉक्टर साहब, कोरोना को लेकर आम जनता लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे, एडवाइस करना चाहेंगे?
आ, मैं तो यही समझता हूँ कि जैसे अभी अभी भी लॉकआउट चल रहा है तो इसमें इसमें काफ़ी ढील भी दी गई है, काफ़ी रिलैक्सेशन दी गई है। हमें मैं तो ये समझता हूँ कि हमें प्रोटोकॉल को फॉलो करना है। प्रोटोकॉल का मतलब है जैसे मास्क है उसको हमें ज़रूर पहनना है, कहीं घर से बाहर जाएं तो मास्क हंड्रेड परसेंट हमें पहनना है। दूसरा, कुछ भी चीज़ टच करें या कहीं दुकान पे जाएं या कहीं हॉस्पिटल या कहीं और जाएं, कुछ भी चीज़ टच करें तो हाथ हमें अवश्य दिन में चार पांच बार अवश्य धोने चाहिए। साबुन से और पानी से धो सकते हैं, नहीं तो अगर आपके पास सैनिटाइज़र है उसका भी उपयोग कर सकते हैं। तीसरा, हमें कहीं भीड़ भड़ाके वाले एरिया में नहीं जाना है जहाँ पे काफ़ी लोग इकट्ठे होते हैं, वहाँ पे ऐसी बीमारी या जैसे कोरोना जैसी बीमारी के फैलने का ज़्यादा चांस हो सकता है। अगर हम लोग ये सारी प्रोटोकॉल को फॉलो करेंगे चाहे लॉकडाउन भी है, उसके बावजूद तो सफलता होने की काफ़ी उम्मीद बढ़ेगी और जो हमारा जो इसका ग्राफ जो है कोविड नाइन्टीन का वो काफ़ी कम आ जाएगा और हम इसको डिफीट करने में, इसको हराने में अवश्य ही सफल होंगे।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। तो ये हैं प्रोफेसर जगत राम जो कि पीजीआई चंडीगढ़ के डायरेक्टर हैं। पीजीआई का अपना एक बहुत बड़ा नाम है और कई लोग जो है यहाँ प्रतिदिन दूर दराज से इसीलिए आते हैं क्योंकि यहाँ कहीं ना कहीं उनको काफ़ी आस नज़र आती है। क्योंकि इस वक्त Corona का दौर चल रहा है, Corona को लेकर प्रोफेसर जगत राम ने MH One News से एक्सक्लूसिवली डिटेल में सभी मुद्दों पर बातचीत की। फिलहाल यहाँ की ओपीडी अवश्य बंद है, लेकिन लोगों को सहूलियत देने के लिए टेली मेडिसिन और टेली कंसल्टेशन लगातार जारी है। इसके अलावा Corona को लेकर जो जून और जुलाई का महीना है ये निसंदेह पीक पर चल रहा है, जैसा कि प्रोफेसर जगत राम ने बताया, और अगस्त में कहीं ना कहीं इसमें नरमी आने के संकेत हैं। सभी विषयों पर प्रोफेसर जगत राम ने खुलकर चर्चा की और इनका कहना है कि लोगों को प्रोटोकॉल को फॉलो करना चाहिए, तभी आम आदमी का जो बचाव है वो संभव है। कैमरामैन जितेंद्र हंस के साथ चंद्रशेखर धरनी, MH One News, चंडीगढ़।